आप सभी को मेरा नमस्कार आज हम विशे लेकर आए हैं कि जो हर इंसान वादा करता कि आज नहीं कल करेंगे लेकिन संतों ने कहा है कल करे सो आज कर आज करे सो अब पल में परले होएगी बहुर करोगे कब कहते हैं कि जो कल करना है उसे आज कर लो जो आज करना है उसे अभी कर लो क्योंकि जीवन का भरोसा नहीं है और संतों ने यही भी फरमाया कि जो कल हम कहते हैं कल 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 लेकिन जब हम कल के दिन प्रवेश करते हैं लिए वो हमारा आज ही होता है और आज के दिन भी जब हम काम करने चलते हैं अब ही होता है इसी के लिए संतों ने कहा है कि जो कल करना है उसे आज कर लो जो आज करना है उसे भी कर लो क्योंकि जीवन का कोई भरोसा नहीं होता है यहां तक कि संतों ने बताया है कि जीवन एक ऐसी चीज है कि पानी के बुद्बुदे के जैसा कब फूट जाए पता नहीं है आज प्रमात्मा की किरपा से सांस चल रही है तो हम बोल रहे हैं खा रहे हैं पी रहे हैं घूम रहे हैं लेकिन कब सांस रिज से निकल जाए कोई भरोसा नहीं है और पल भर का जीमन का भरोसा तो है ही नहीं अभी सुनाई पड़ता है कि करो मेरे साथ बैटेते खा रहते पी रहते आचाना का टैक आया हो तो इसलिए जीवन का भरुसान ने इसलिए संतों ने परमाया कि जो कल करना है उसे आज कर लो जो आज करना है उसे अभी कर लो क्योंकि वादा अगर हम सास्तों में देखेंगे तो रावण ने जब स्वर्ग में जाने के लिए सीड़ियां बना रहे थे तो उन्होंने भी वादा कर दिया कि एक सीड़ी बचिवी थे कि आज में बाद में बनाएंगे और लाश्ट में आप जानते हो कि रावण स्वर्ग के लिए सीड़ी बना ही नहीं पाया क्योंकि वसने वादा किया था इसलिए संतों का कहना कि अगर जीमन में सभलताएंगे अधिमन सभखेंगे शागए देखिएगा इसको पूरी तरह से सुनिएगा आपको कैसा लगा ये कमेंट के द्वारा हमें जुरूर बताईएगा और ऐसे ही मन की जो भाव आते रहेंगे हम आप तक रखते रहेंगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी विचारे हों मैं आप से साज़ा कर सकूँ आपके अंदर भी कोई विचार होगा तो आप हमें कॉंटेक्ट कीजिएगा 979-444-5548 पर और हम उसकी चर्चा करेंगे जो अच्छे विचार हैं अच्छी वावना हैं वो लोगों तक पहुंचाने का प्रियास करेंगे तो मैं यहीं पर विणाम चाहूँगा और इतना जरूर को होगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और धन्यवाद झाल्ड़ करेंगे जरूर कर दो प्रियास करेंगे जरूर का ला विचार को यह जवाद झाल झाल